नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएंगे आगामी तीन से चार घंटों के अंदर राजस्थान की किन जिलों में बारिश की गतिविधियां होने वाली हैं। इसके साथ ही बताएंगे आपके जिले के बारे में भी जानकारी। तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा, video को अंत तक देखिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और अपने ज़िले का नाम है video के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। किसान भाइयों, आगामी तीन से चार घंटों के अंदर राजस्थान के क्षेत्र में फिर से भारी बारिश की गतिविधियां होने वाली है। कई सारे स्थानों पर तेज गर्जना के साथ में वज्रपात यानी बिजली की चमक के साथ में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी और कई सारे जिलों में भारी से अति भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलने वाली है, जिसमें भरतपुर संभाग और जयपुर संभाग के कई सारे भागों में आगामी तीन से चार घंटों के अंदर बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी, जिसमें भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा के भागों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। वहीं जयपुर, सवाई माधोपुर के भागों में भी कई सारे स्थानों पर है भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। वहीं सीकर, चूरू और कुछ झुंझुनू के भागों में भी आज शाम को बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। कोटा बूंदी, बारां, झालावाड़ी के भागों में भी आगामी तीन से चार घंटों के अंदर भारी बारिश जैसी गतिविधियां चालू हो जाएगी। कई सारे स्थानों पर जल भराव जैसी स्थिति भी होने की संभावना रहेगी और कई सारे स्थानों पर बिजली गिरने की भी संभावना रहेगी। तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा, आप सचेत रहिएगा। वही आज बीकानेर संभाग वासियों के लिए भी खुशखबरी है। आज शाम के समय में बीकानेर संभाग में भी बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं, जो कि काफ़ी प्रबल हैं और कई सारे स्थानों पर हैं अच्छी खासी बारिश देखने को मिलेगी, जिसमें बीकानेर जिले के समस्त भागों में है बारिश की गतिविधियां आज शाम को और रात्रि के समय देखने को मिलने वाली है। वहीं गंगानगर, हनुमानगढ़ के भागों में भी आज रात्रि को और शाम के समय में है बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। उनके बारे में भी शाम को सात बजे मौसम बुलेटिन आएगा, उसमें और ज़्यादा विस्तार से आपको बताया जाएगा। वहीं जैसलमेर के कई सारे भागों में आज भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी, जो कि बॉर्डर वाले भाग हैं, जिसमें कुछ सम तहसील के, कुछ पोकरण के भाग रहेंगे, कुछ जैसलमेर शहर और इसके आसपास के भाग रहेंगे। यहाँ पे भारी से अति भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ आज शाम को देखने को मिलने वाली है। के बारे में भी आगामी मौसम बुलेटिन में आपको और ज़्यादा विस्तार से बताया जाएगा। वहीं उदयपुर संभाग में आज रात्रि को बारिश की गतिविधियां होगी। आज दोपहर को भी कुछ स्थानों पर खंड बारिश की संभावना रहेगी, जिसमें उदयपुर शहर से लेकर राजसमंद, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ के भागों में भी बारिश की गतिविधियां आज शाम को देखने को मिलने वाली हैं। वहीं रात्रि को कई सारे स्थानों पर भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी। वहीं जालौर, बाड़मेर और सिरोही के भागों में और पाली के भागों में भी बादलों की घनी आवाजाही बनी रहेगी। कई सारे स्थानों पर हैं बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कुछ स्थानों पर खंड बारिश की संभावना आगामी दो से तीन घंटों के अंदर बन रही है। वहीं आज रात्रि को यहाँ पे भी कई सारे स्थानों पर मूसलाधार बारिश की संभावना रहेगी। उनके बारे में शाम को सात बजे मौसम बुलेटिन में आपको विस्तार से बताया जाएगा। अभी के तत्कालीन मौसम समाचार के अनुसार आगामी तीन से चार घंटों के अंदर भरतपुर संभाग के समस्त भागों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी, जो कि बड़े दायरे में बारिश की गतिविधियां रहेगी। वहीं जयपुर संभाग के भी समस्त भागों में है बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली है। कोटा संभाग के भी कई सारे भागों में है अच्छी खासी बारिश और कुछ स्थानों पर भारी बारिश जैसी गतिविधियां आगामी तीन से चार घंटों के अंदर देखने को मिलने वाली है। वहीं जालोर और सिरोही के कुछ भागों में भी बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। जैसलमेर के कुछ भागों में भी आगामी तीन से चार घंटों के अंदर बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। वहीं आज शाम को बीकानेर संभाग के भी कई सारे भागों में खंड बारिश की संभावना रहेगी। यानी राजस्थान के ज़्यादातर क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही के बीच में हल्की से मध्यम तो कुछ स्थानों पर भारी बारिश और इक्का दुक्का स्थान पर भारी से अति भारी बारिश की संभावना बन रही है। बाकी आज रात्रि को कई सारे जिलों में भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी, उनके बारे में भी शाम को सात बजे वाले मौसम बुलेटिन में आपको बताया जाएगा। साथियों, इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद। इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।